Hello my dear student and welcome back to my youtube channel let's discuss dear student जैसा के screen पर देख रहे हैं today we are going to discuss class 9 subject science and worksheet number 42 and this worksheet for 22nd of October 2021 so dear student today we have a chapter force and law of motions so today we will discuss law of conservation of momentum जो की most important है dear student right तो यह इसका मैं सीधा सा बता दू according to law of conservation of momentum जैसे कि यह बैकती बैठा है यह इधर बंदूग चला रहा है और यह इधर फोर्च लग रहा है यानि जितना इधर बंदूग चला रहा है उसी उतना ही इस साइड भी फोर्च लग रहा है ठीक है यह बंदूग चलाने में तो इसे कहते है जैसे law of conservation of momentum यानि in the sum of the moment of the two object before the collisions is equal to the sum of the moment after the collisions provided there is no external unbalanced force acting on them the total momentum of the two object is unchanged or conserved by the collisions यानि हम कह सकते है इनर्जी ना तो create किया जा सकता है नहीं तो destroy किया जा सकता है यह देखे अगर इस पे जितना बल यह लगा रहा है उतना ही फोर्च यह लगा रहा है अगर यह बस्तू है और यह बस्तू है ठीक है object है तो इनर्जी नाइदर भी इनर्जी सेव्ड होता है उसे हम मोमेंट यानि लॉफ कंजरविशन आप मोमेंटम कहते है ठीक है आई होब दील स्टूडेंट आपको समझ में आगिया अब दिखे एज पर द लॉफर फारिग द गन द बूलेट अर्ट इस इस जिस्टम इस जिस्टम अब द बूलेट इस द आई हो जा यह बॉल ए है और यह बॉल बी है ठीक है तो जब कॉलिजन होता है ठीक है यानि भीफोर ठीक है भीफोर कॉलिजन तो इस डायरिक्शन में फोर्स लग रहा है यहां भी इस डायरिक्शन में फोर्स लग रहा है और कॉलिजन के बाद इस डायरिक्शन में फोर्स लग रहा है तो कहने का मतलब है dear student, यह यह object है A है यह object आपका B है ठीक है तो before पहले यह एक बार इस direction में force और फिर यह direction में force लगा रहा है तो यह जो दोनों force है dear student यही तो है law of conservation of momentum यही law of conservation of momentum है यहाँ पर आप clearly देख सकते हो dear student इसको आप आसानी से यह जो आपजेक्ट है ठीक है इसमें आपका जोने यह आपका जोने फर्मूला है जो कि इसको आपको याद रख लिएना है ठीक है M A u A plus M B plus U B equal to M A equal to U A plus M B plus BB ठीक है अब देखिए इसमें कहा जाता है एक एक यूर जा रहा उतना ही एक की ओर कर रहा है इसी लिए करके जहाना प्रम डवाँडेर्ल मॉमेंटम आप बाल आई, गाल किया ंचेंज होता है अब देखिए इसमें बहुती आसान से प्रस्ट है रियर स्टुटेट्ट जो कि टोटल नंबर और फाइब कोशन से जो कि एजी है चलिए इससे सॉल्ब करते है राइट फस्टा देखिए तेखिया है रितेखिया के स॑ देखिया है रहाँ ञाट ची̸रण भकर्याऩं प्रilा नंख नचेंगी यह बहुते है ट्रॉ पूप्जेक्ट एक्षार्ट फोसी को एन अपॉजी डायटियर्ट्ट नाव पॉजिशन नमें दोप्जेक्ट चुछ एक्षान इक्षान एक्षान पॉजाच लगाता हैं ठीक है is based on the newton's third law of motions and equal and opposite reactions the rockets gets a force of unequal portions in the forward directions when the releasing hot air backward at the fast speed right question number fifth fourth direction complete the given equations of the conservation of momentum तो ये आपका equation है and last one question है fifth है during the collisions well ball a exit force f a b and the ball a ball b and a ball b exit force the f ba and ball a the two force must be equal to opposite to the each other तो ये आपका हो जाएगा ठीक है f ba equal opposite हो जाएगा right तो आइ होब डीदे डीड स्ट्डिट यू लाइक इस वीडियो इसे लाइक किजिए शेयर किजिये और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए और वेल आइकन को प्रेस कीजिए ठीक है डियर चलिए प्रिमित दे नेक्स्ट लक्स्ट में बाबाई टेक्या है वे नाइस टे